असलाह अलेकुम दोस्तों चलिए आज बनाते हैं वेच्ची सेंड्विच इन्हें बनाना बहुत ही आसान है और यह बहुत जादा टेस्टी है इसके लिए हमें चाहिए कुछ उबले हुए आलू इनको अच्छी तरीके से मैश कर लेंगे और इनमें एड़ करेंगे नमक स्वादनुसार पीसी हुई लाल मिर्च आदा चमच और बारीक कटे हुए प्याज हरा धनिया हरी मिर्च इन सभी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे यहां पर मैंने सैंड्विच पेट्ट ली है इसके उपर टोमेटो सौस लगाया है फिर इसके उपर पोटैटो की स्टफिंग जो तियार की थी उसको एक अच्छे से मोटी लियर लगानी है इसके उपर मयोनीज लगाएंगे मियोनिस के उपर एक एक ब्रैड रखके इसके उपर ग्रीन चटनी ग्रीन चटनी बनाने के लिए हारी धन्या और हारी मिर्च को मिक्सी में पीस लिया है थोड़ा सा नमक डालके इसमें कुछ वैजी जाइड किये हैं जैसे कक्डी, टमाटर और प्याज इसके उपर फिर एक लेयर मियोनिस की लगाके चीस स्लाइसेज रख दी हैं फिर उसके उपर लास्ट लेयर ब्रैड की रखेंगे ब्रैड पर भी कुछ मियोनिस और टमाटर सॉस लगा लेंगे फिर इसको उपर से कवर कर देंगे आप इन सैंड़िचे को सेकेंगे एक पैन अच्छे से गरम करके उसके उपर बटर या घी डालेंगे थोड़ा सा फिर उसके उपर बैट को सेकेंगे बैट को दोनों साइट से सेकना है और दबा दबा के सेकेंगे ताकि सेंडविच अच्छा क्रिस्प बने अगर आपको रेसिपीस पसंद आए तो चैनल को सब्स्ट्राइब जरूर करें